Hey guys welcome back to my channel मैं छाया सिंह। तो आज मैंने diwali makeup लुक क्रिएट की हूँ तो ये लुक मैंने कैसे क्रिएट की हूँ तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेट्स स्टार्ट तो सबसे पहले मैं अपने आई makeup से स्टार्ट कर रही हूँ तो इसके लिए मैंने नेविया का मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। तो अपने जब भी आई makeup स्टार्ट करें तो अपने आईलिड को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लें। इसके बाद मैंने ब्लू हेवन का प्राइमर ली और अपने आईलिड पर अच्छे से प्राइम कर लूँगी। इसके बाद मैंने न्यूड पैलेट यहाँ पे पिक की हूँ। यहाँ से मैंने कंसीलर पिक की होती है। कंसीलर बहुत ही अच्छा है, थोड़ा बटरी है, पर इसका कवरेज ओके ओके पर हाँ ये पैलेट बहुत अच्छा है। तो एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अच्छे से कंसीलर को अप्लाई कर लूँगी। ओवरऑल ओवरऑल आइज़ पे कंसीलर को अप्लाई कर लूँगी। ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। सेट कर सेट करने के लिए मैंने फेस कनाडा का कॉम्पैक्ट पिक और ब्रश की हेल्प से अच्छे से सेट कर लूँगी। और सेम पैलेट से मैं यहाँ एक लाइट कलर का ब्राउन शेड पिक की हूँ। और ये ये एंगुलर ब्रश की हेल्प से मैं ब्राउन शेड को अपने क्रीज लाइन पे अप्लाई करूँगी और अच्छे से ब्लेंड करते जाऊँगी। तो जब भी ब्लेंड करें तो सर्कुलर मोशन से ब्लेंड करते जाएँ तो इसलिए ब्लेंड होगा, कलर भी आपके आइज़ पे अच्छे से लगेंगे और अच्छे से ब्लेंड करें। तो यहाँ मैं टाइम लेके ब्लेंड कर रही हूँ। तो यहाँ मैं एक चॉकलेट कलर का एक शेड पिक कर अपने आई लिड पे अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। तो मैं आउटर भी पे प्लेस करते करते इनर भी पॉइंट तक प्लेस करते जाऊँगी। तो आपको क्रीज लाइन पे अप्लाई करना है, ओवरऑल आई लिड पे नहीं अप्लाई करना है। तो मैंने दोनों शेड को अच्छे से अप्लाई कर ली, ब्लेंड कर ली। तो यहाँ मैंने एक सिवाना का पैलेट पिक किया, यहाँ से मैंने एक लाइट कलर का ग्रे शेड पिक कर यहाँ डार्क कलर का ब्राउन शेड को मिक्स कर कर मैं अपने आउटर व्यू पॉइंट पे प्लेस करूँगी और ब्लेंड करते हुए अपने क्रीज लाइन से ब्लेंड करते करते इनर व्यू पॉइंट तक ले जाऊँगी। तो आपको नीचे क्रीज क्रीज लाइन के पूरे नीचे नहीं आना है, आपको अपने क्रीज लाइन तक ही ब्लेंड करते जाना। आउटर व्यू पॉइंट से ब्लेंड करते करते अपने क्रीज लाइन को ब्लेंड करते करते आपको इनर व्यू पॉइंट तक जाना है। और यहाँ मैंने एक एंगुलर ब्रश की हेल्प ले रही हूँ और ब्लेंड करने के लिए मैंने यहाँ फ्लफी ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प ली हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी अपने शेड्स को। तो यहाँ मैं टाइम ले रही हूँ, टाइम लेकर अच्छे से ब्लेंड करूँगी तभी आपका शेड है वो निखर के आएगा, क्रीज लाइन बिल्कुल भी नहीं आएंगे। तो यहाँ मैं अपने आइज़ को हाफ कट क्रीज दे रही हूँ। तो इसमें से मैंने सेम कंसीलर को पिक जो इस पैलेट में था, तो सेम कंसीलर को एक स्मॉल फ्लैट फ्लैट ब्रश की हेल्प से अच्छे से मैं कंसील कर लूँगी, हाफ कट क्रीज दे दूँगी। तो अच्छे से अपने आइज़ को कट क्रीज दे, अपने क्रीज लाइन के जस्ट नीचे से कंसीलर को लगाते जाए तो आपको हाफ कट क्रीज मिल जाएगा। तो इसके बाद मैं एक एंगुलर ब्रश ले रही हूँ और अच्छे से जो मैंने शेड ब्राउन कलर का जो शेड था वो अच्छे से लूँगी और अच्छे से मिक्स कर लूँगी कि थोड़ा मिक्स मिक्स लगे, ऐसा ना लगे कि अलग अलग है। तो यहाँ मैंने एक गोल्डन कलर का शिमर सेट पिक की हूँ, तो मैं <laughs> दिखाना भूल गई थी, तो मैंने यहाँ गोल्डन कलर का शिमर सेट पिक की हूँ और अच्छे से ओवरऑल आइज़ पे जहाँ मैंने कंसीलर अप्लाई की हूँ वहाँ शिमर शेड को अच्छे से मैं अप्लाई कर लूँगी। तो यहाँ मैंने फ्लैट ब्रश की भी हेल्प ली हूँ।
इसके बाद मैंने यहाँ एक ब्राउन कलर का शिमर सेट पिक कर, जहाँ मेरे आउटर व्यू पॉइंट उसके जस्ट अंदर मैं इस सेट्स को अच्छे से लगा लूँगी, अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो इसके लिए भी मैंने फ्लैट ब्रश की हेल्प ले रही हूँ। इसके बाद मैंने एक येलो कलर का शिमर सेट पिक और वहीं जस्ट जहाँ मैंने ब्राउन कलर का सेट लगाया तो उसके जस्ट थोड़े से बाजू में वहाँ उसे प्लेस कर लूँगी, अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। इसके बाद मैंने lakme का आईलाइनर पिक की तो मैं ये छोटा सा विंग आईलाइन ड्रॉ करूँगी, एक पतला सा विंग आईलाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो विंग लाइन भी जब भी अप्लाई <laughs> करे तो टाइम ले, मुझे तो बहुत टाइम लगता है विंग आईलाइन ड्रॉ करने में, बहुत टाइम लग जाता है, धीरे धीरे करना पड़ता है कि अच्छे से विंग लाइन ड्रॉ हो पाए। तो यहाँ मैं टाइम लेके एक विंग लाइन ड्रॉ करूँगी, छोटा सा पतला सा विंग लाइन ड्रॉ कर लूँगी। तो यहाँ मैंने फॉल्स आईलैशेस अप्लाई कर ली हूँ। तो इसके बाद फेस makeup स्टार्ट करती हूँ। इसके लिए भी मैंने नेविया का मॉइस्चराइज़र पीकर ओवरऑल फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लूँगी। इसके बाद मैंने ब्लू हेवन का प्राइमर पिक की हूँ और अच्छे से जहाँ मेरे पोर्स ओपन हो मैं अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद मैंने मैवलिन का फाउंडेशन पिक की और अपने फेस पे अच्छे से डॉट डॉट करके लगा लूँगी। उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो ये फाउंडेशन बहुत ही अच्छा, बहुत ही मैट फिनिशिंग देता है और इसका कवरेज भी बहुत ही अच्छा, आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा ही लगाने पे कितना अच्छा कवरेज मिल जा रहा है। तो अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी, थोड़ा डैब डैब करते हुए हल्के हल्के हाथों से ब्लेंड कर तो ईजिली ब्लेंड हो जाएगा। इसके बाद मैंने स्विस ब्यूटी का कंसीलर पिक की हूँ। तो ये कंसीलर बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा कवरेज देता है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये कंसीलर मिल जाता है और कम प्राइस में आपको एक अच्छा सा कवरेज वाला कंसीलर मिल जाता है। जहाँ मेरे डार्क सर्कल्स हैं और जहाँ मेरे पिगमेंटेशन है वहाँ मैं अच्छे से अप्लाई कर लूँगी और सेम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तब देख सकते हैं कि कितना अच्छा कवरेज दिया है कंसीलर ने। इसके बाद मैंने मैबलिन का कॉम्पैक्ट पिक और अच्छे से मैं कंसीलर को सेट कर लूँगी, ओवरऑल अपने फेस makeup को सेट कर लूँगी कॉम्पैक्ट की हेल्प से। इसके बाद मैंने कॉन्टोर के लिए मैं सिवाना का पैलेट पिक, यहाँ से मैं एक ब्राउन कलर का शेड पिक करूँगी, एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से अपने फेस को कॉन्टोर कर लूँगी। तो मैं ब्लश लगा रही तो ब्लश के लिए मैंने न्यूड पैलेट पिक की। यहाँ से मैंने एक लाइट कलर का ब्राउन शेड और एकदम लाइट कलर का पीच कलर का शेड पिक कर दोनों को मिक्स कर लूँगी, एज अ ब्लश मैं लगा लूँगी और अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं ब्लश कितना अच्छा लग रहा है और न्यूड ब्लश बहुत ही अच्छा लगता है। इसके बाद मैं अपने नोज़ को कॉन्टोर करी, तो मैं अपने नोज़ को कॉन्टोर करना भूल गई थी, तो अभी याद आएगा अरे मैंने तो नोज़ कॉन्टोर किया ही नहीं। तो अपने नोज़ को कॉन्टोर करी। अब मैं अपने आईब्रो को फिल करी, तो आईब्रो को फिल करने के लिए मैंने यहाँ ब्लू हेवन का पेंसिल पिक की हूँ। तो ये एंगुलर शेप में आपको ये पेंसिल मिल जाता है, ब्राउन कलर का शेड है। तो ये पेंसिल बहुत ही अच्छा, बहुत ही बटरी इसका टेक्सचर है, इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा बटरी, बहुत ईजिली आपके आईब्रो को फिल करता है, बहुत ईजिली लग जाते हैं और बिल्कुल भी हैवी नहीं दिखता है। इसके बाद मैं यहाँ चॉकलेट कलर का शेड पिक कर अपने लोअर आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी। जो सेम शेड मैंने ऊपर मैट कलर का जो शेड मैंने पिक की थी, सेम वही शेड मैं अपने लोअर आईलिड पे अप्लाई कर लूँगी और फ्लैट ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। जो मैंने ग्रे कलर का, ब्राउन कलर का जो मैंने शेड पिक की थी, वो दोनों को मिक्स करके अपने लोअर आईलिड पे अच्छे से मैं अप्लाई कर लूँगी। इसके बाद मैंने मैबलिन का मस्कारा पिक की हूँ, तो अपने लोअर और अपर दोनों आईलैशेस पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। तो ये मस्कारा बहुत ही अच्छा है, बहुत ही आपके आई को बड़ा और घना दिखाता है। इसके बाद मैं अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर रही हूँ, अपने ब्राउज बोन को हाईलाइट कर रही हूँ। तो अच्छे से एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से अच्छे से हाईलाइट कर लूँगी। तो diwali का फेस्टिव सीजन है, तो diwali टाइम है, तो अपने फेस को अच्छे से हाईलाइट करें। आपका भी फेस अच्छे से हाईलाइट होके आना चाहिए। तो ज़्यादा कर कर मैं यहाँ हाईलाइटर लगा रही हूँ और अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी। तो अपने नोज़ पे, अपने चीक बोन पे जहाँ जहाँ आपको हाईलाइट करना वहाँ वहाँ अपने फेस को आप हाईलाइट कर सकते हैं। इसके बाद मैंने ब्लू हेवन का लिपस्टिक पिक, यहाँ से मैंने एक लाइट ब्राउन कलर का शेड पिक की, न्यूड कलर का, तब न्यूड ब्राउन शेड पिक की हूँ और अच्छे से लिप्स को अप्लाई कर लूँगी। And this is my final look. तो आपको ये diwalimakeup लुक कैसा लगा तो कमेंट कर कर ज़रूर बता। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दो और हाँ, जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें कि मैं जब भी कोई नई वीडियो डालूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और मेरे वीडियो को देख सके। तो आपको मिलती है एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।